सुरक्षित रख लिया है और माना ये जा रहा है कि हाई कोट सोमवार या मंगलवार को केजरिवाल की बेल पर फैसला सुना सकती है और इस पर अब सियासत भी शुरू हो गई है देखे रिपोर्ट और केजरिवाल की बक्ष की दलीले सुनने के बाद ये फैसला सुरक्षित रख लिया है अब माना ये जा रहा है कि हाई कोट सोमवार या फिर मंगलवार को केजरिवाल की बेल पर फैसला सुना सकती है अब इस पर सियासत भी शुरू हो गई है कब तक जो लोग केजरिवाल को बेल मिलने पर सत्मेव जयते कह रहे थे आज वही सवाल उठा रही है देश की न्याय विवस्ता के लिए बजने वाली तालियां उंगली उठाने में बदल गए न्याय पालेका को स्वतंत्र पताने वाले लोग ही उसके दवाब में होने का प्रमाण पत्र जारी कर रही है कल केजरिवाल को बेल मिलने पर आम आद्मी पार्टी में जशनिश शुरू हो गया था केजरिवाल के जेल से भब स्वागत की प्लानिंग की शुरू हो गई था इंडी कट पन्तन की ओर से केज़स्रियादम ने भी केजरिवाल को बेल की बदहाई दे दी लेकिन एडी ने केजरिवाल की बेल के खिलाफ हाई कोट में याचिका दाखिर ही इसके बाद हाई कोट ने भी केस की सुनवाई होने तक अर्विन केजरिवाल की जमानत पर रोक लगा दी है इसके बाद केजरिवाल की बेल को लेकर जश्न मना रही आम आदमी पार्टी में सनाटा छागया कि जिवाल की बेल पर ब्रेक लगने से नराज आमाद्मी पार्टी ने कहा कि ये मोधी सरकार की गुंडा करती है और मोधी जी ने भारत की न्याय विवस्था का मजाग बना दिया है यानि कल न्याय विवस्था पर भरोसा दिखाने बाली आमाद्मी पार्टी आज ये कह रही है कि भारत की नियाए व्यवस्ता दबाव में है तो जब सारे गवाज, सारे सबूत जो कुछ भी E.D. ने परोसा सारे बयान जो कुछ भी E.D. ने परोसा सारी दलीले जो कुछ भी E.D. ने दी उसको सुनने के बाद एक नियमित जमानत का जब आदेश आ गया तब तो कम से कम भाजपाईयों को शर्म करनी चाहिए कि आप E.D. को बिना आडग के दोड़ा दिया आप हाई को लेकिन पहली बार में देख रहा हूँ कि आम आदमी पार्टी के जो मुर्खों का गैंग है वो कोट को भी कटगरे में खड़ा कर देता है अब उसी कोट ने उन्हें बेल देने से मना किया उसी कोट ने उनके ही साथी को एक बेल भी दिया हालाकि बेल मिलना किसी आरोप से बरी होना नहीं है आज एडी ने केजरिवाल के खिलाफ हाई कोट के जिस फैसले का जिक्र किया वो इसी साल 9 अपरेल का है तब हाई कोट ने केजरिवाल की गिरफतारी को सही बताते हुए कहा था कि शराव नीती केस में एडी की कारवाई सही है यानि हाई कोट ने केजरिवाल की गिरफतारी को सही बताया था कोट ने ये भी कहा था कि E.D. ने कानोनी प्रक्रिया का पालन किया और E.D. ने जो सबू जुटाएं हैं उससे पता चलता है कि शराव खोटाले की सादिश अर्विन केजरिवाल ने रची थी और वो अपराद की आई शेपाने में शामर थे E.D. ने सुबह मेंशनिंग किया हाई कोट के अंदर और हाई कोट ने उसको सुनने के लिए अगरी किया और सुबह ही जो नीचे वाला ओडर है उसको टैंपरेरी कुछ समय के लिए उस पर रोक लगा दी आम आदमी पार्टी को पीच दी हासल है लोगों को गुमरा करने की लेकिन एक तथ्य है जो हम सब के सामने पश्ट है और वो ये है कि दिल्ली हाई कोट का ओडर आज भी ऑपरेक कर रहा है किसी भी यानि देश के सुप्रीम कोट ने भी उस ओडर को अभी हटाया नहीं है व को लीगल है शराब घुटारा केस में कल लोवर कोट से जब दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को बेल मिली थी तो आम आदमी पार्टी ने इसे सत्य की जीत बताया था दिल्ली की स्वास्त मंत्री आतिशी ने सूशल मीडिया पर कहा था सत्यमेव जयते लोवर कोट केस फैस्तर के बाद जशनी की तैयारी हो रही थी मिठाईया बाटने की भी तैयारी थी लेकिन 15 घंटे के अंदर ही जब दिल्ली हाई कोट ने केजरिवाल की बेल पर ब्रेक लगा दिये तो आम आदमी पार्टी ने कहा कि ये मोधी सरकार की गुंडागर्दी ह आखे राजनीती का ये कैसा चरित रहे ब्यूर रिपोर्ट न्यूज एटी